भारत को T20 वर्ल्ड कप 2007 और ICC क्रिकेट वर्ल्ड कप 2011 जिदाने वाले पूर आउर्लाउंडर यूराज सिंग ने बड़ा बयान दिया है। बातचीत करते हुए यूराज सिंग ने अपने रिटार्मेंट लेने और रोहिशर्मा को टेस्ट ओपनर बनाने पर भी बड़े बाते कहीं। यूराज सिंग को जब अलग फॉर्मेट में अलग कपतान पर सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा पहले सिर्फ दो ही फॉर्मेट होते थे अब तीन फॉर्मेट है। और अगर उस पर धबाव ज़्यादा है तो इसके लेटी टुटी फॉर्मेट का अलग कपतान बनाया जाना चाहिए। रोहिशर्मा को साउथ अफरीका के खिलाब बतोर टेस्ट ओपनर टेस्ट करने पर भी यूराज सिंग ने अपनी राय रखी। उनके मुताबिक टीम इंडिया ने रोहिशर्मा को ओपनर बनाने में काफी देर कर दी। यूराज सिंग ने कहा। मेरा मानना है कि रोहिशर्मा को बहुत पहले ही ओपनी का मौका देना चाहिए था। टीम मेनेजमेंट ने रोहिशर्मा को नमबर छे पर उतारा और उसके बाद उन्हें काफी मैचों में प्लेइंग 11 में भी मौका नहीं दिया। इस फेर में उनका काफी समय भी बरबाद हो गया। अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहें तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब क्रिकेट केसरी पर देख रहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपन यादो पंजाब केसरी दिल्ली। झाल झाल